क्या एक नए किसम के बायोलोजिकल इंदन की पैदावार कुरान से मुतासिर हो कर की गई है अगर आप इस टॉपिक में इंटेस्टेड है तिन कीप और वोचिंग बिस्मिल्ला रख्माले रहीम अस्सलाम आलेकुम यौल और पीस अपन हमेनेटी मैं नेम इस डॉक्टर मुझ्यम शेद और वेलकम यौल तो मैं चैनल मेरी जानब से प्यार और मुझबत भरा सलाम मेरी तमाम फैमली के लिए आप जो भी है आप जहां भी है आप सब मेरी फैमली है अगर आप में चैनल पर नहीं है तो मैं आपको पताता चच्छे दूँ इस चैनल पर हम इसलाम का एक मुझबत पहलू जागर करते हैं और जदीद साइंसी तैक्रिकात को कुरान और अदीज की रोश्ति में पेश करते हैं तो अगर आप इस टॉपिक में इंटरस्टेड हैं तो चली अब बातें बहुत हो चुकी हैं जैसा कि आज की वीडियो के टाइटल से आपको पता चल गया होगा आज हमने इस टॉपिक पर डिसकुशन करना है कि क्या एक नए किसम के बायालोजिकल इंधन की पैदावार पुरान से मुतासर होकर की जा रही है इंडोनेशिय के एक शहर युगारकता के एक इस्लामिक स्कुल के बानी मुहमद जाविस मस्रूरी ने एक खास किसम के पौदे पर रिसर्च की है इस पौदे का नाम नयमपलंग ट्री होता है इस पौदे का एक खास फल होता है जिसमें से तेल निकलता है मुकामी लोग इस तेल को दिये जलाने में इस्तिमाल करते हैं मुहमद जाविस ने अपनी रिसर्च में बात प्रूफ की है कि इस ट्री से निकलने वाला तेल जो है ये एक बायोलोजिकल फ्यूल है यानि ये कि एक नबताती और हयाती इंधन है और ये इंधन अगर इस्तिमाल किया जाने लगे तो इसकी वज़ा से ग्लोबल वार्मिंग में कमी वाकिया हो सकती है क्योंकि ये इंधन महौल को आलूदा नहीं करता बलके महौल को खुशगवार करने का भी बाइस बनता है इसके साथ साथ मौम्मद जाविस का ये भी कहना है कि ये इंधन इसलिए भी फ्यूचर में इस्तिमाल किया जा सकता है क्योंकि इसकी पैदावार वाफिर मुदार में हो सकती है बिना किसी रुकावट के क्या आप जानते हैं कि इस इंधन की तहकी किस से मतासर होकर की गई है मुहम्मद जावेस का कहना है कि मुझे इस इंधन की तलाश के लिए कुरान की एक आयत से आइडिया मिला है जैसा कि सूर यासीन कुरान की सूरत 36 की आयत 80 में अल्ला रब लिज्जत इशात फर्माता है कि जिसने तुम्हारे लिए सब्स दरख से आग पैदा की तो जबी तुम इस से आग जलाते हो नायम्पलंट्री एक सब्स दरख तोता है और उसके फल से निकलने वाला तेल आने वाले वक्तों में एक बायोलोजिकल फ्यूल यानि कि नबताती इंधन के तौर पे इस्तिमाल किया जा सकता है तो देखा आपने कि वाकई हरे दरख से तेल निकलता है जो ना कि सिर्फ दियों को जलाता है बलके आने वाले वक्तों में हमारी कार्स को भी चलाने का बाइस बनेगा दुनिया जहान में इस वक्त गलोबल वार्मिंग से निमटने के लिए काम किया जा रहा है और मुख्तलिफ केमपेंज चलाई जा रही है आज से 14 सुसाल कबल नाजिल होने वाला कुरान जो के एक ऐसे शसके सीने पर नाजिल हुआ जिसको अल्ला ताला के इलावा किसी में तालीम नहीं दी आज भी इंसानियत की मदद कर रहा है इसली के साथ इस वीडियो का इखताम करते हैं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिएगा इसे शेर कीजिएगा कमेंट सेक्षिन में अपनी आरा से आगाह कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें और जाते जाते एक छोटी सी बात आपको या दिलाता चुनों, जिन्दगी में कितनी मुश्किलात क्यों नहीं, कितनी मसाल क्यों नहीं, अल्ला रब लिजद पर हमेशे दावकल करते रहे हैं और मुस्कुराते रहे हैं, सुन्नत भी है और सदका जारिया भी है, and guess what, you look good too, this is me Dr. Mushram Chid, signing off, Assalamualaikum Yohol and Peace Upon Humanity.